बीच सड़क पर महिला सिपाही से मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। सपा प्रमुख अखिलेश ने भी वीडियो को लेकर कह दी बड़ी बात। Moradabad में महिला सिपाही से दो लोगों ने की मारपीट, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ वीडियो तो मच गया हड़कंप। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने यूपी सरकार को कर दिया कटघरे में खड़ा। सोशल मीडिया पर लोग पूछ रहे हैं आखिरकार कौन बीच सड़क पर महिला सिपाही से लड़ा। अभी हाल ही में सोशल मीडिया पर एक ऐसा वीडियो वायरल हो रहा है जो यूपी पुलिस के अपराधियों के अंदर डर होने वाले संदेश पर प्रश्न खड़ा कर रहा है। आप भी पूरा वीडियो देखेंगे और समझेंगे तो हैरान रह जाएंगे। दरअसल अभी हाल ही में ये मामला सुर्खियों में है कि उत्तर प्रदेश के Moradabad में एक महिला सिपाही से सरेराह मारपीट की गई, जिस मारपीट का वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होता नजर आ रहा है। इस वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कैसे महिला सिपाही सिविल ड्रेस में रास्ते से जा रही थी, तभी अचानक बाइक सवार शख्स उससे कुछ कहता नजर आ रहा है। इस कहासुनी के बाद मारपीट शुरू हो जाती है। इस बीच शख्स महिला पर हाथ छोड़ देता है और उसे जमीन पर गिरा देता है। मारपीट के दौरान लोगों की भीड़ आसपास जमा हो जाती है। वो बीच बचाव करते दिखाई देते हैं कि तभी हमलावर शख्स मौके से बाइक छोड़कर फरार हो जाता है। फिलहाल इस मामले में पीड़ित महिला सिपाही ने Moradabad के थाना सिविल लाइन में आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी है, जिसमें चार नामजद और छह अज्ञात लोग शामिल किए गए हैं। इस बात पर स्थानीय एसपी सिटी ने बताया कि आरोपियों की तलाश में टीमें लगा दी गई हैं, जल्द ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, साथ ही उन पर सख्त एक्शन लिया जाएगा। घटना तीस नवंबर की है। इस मामले को लेकर जानकारी मिली है कि महिला सिपाही का नाम अमरीन है। बीते दिनों वो सिविल लाइन इलाके के एक मोहल्ले में सड़क पर चल रही थी। इसी बीच पीछे से एक बाइक सवार आता है और अमरीन को कुछ कहता है। जब अमरीन जवाब देती है तो वो बाइक से उतर जाता है और मारपीट करना शुरू कर देता है। जानकारी के अनुसार शख्स अमरीन को घसीटते हुए सड़क की एक साइड से दूसरी साइड ले जाता है। इस बीच दोनों जमीन पर गिर जाते हैं, लेकिन शख्स अमरीन को पीटता रहता है। कुछ लोग बीच बचाव करने आगे भी आते हैं, लेकिन शख्स का हाथ नहीं रुकता। इतने में दो लोग और आते हैं, उनमें से एक अमरीन से उलझता है और दूसरा शख्स की बाइक को ले जाने की कोशिश करने लगता है, लेकिन बाइक स्टार्ट नहीं होती है। धीरे धीरे भीड़ जमा होते देख वो सब वहां से पैदल ही भाग निकलते हैं। इस सिपाही अमरीन द्वारा थाना सिविल लाइन में लिखित तहरीर देते हुए बताया कि थाना सिविल लाइन के एरिया में रहती है। तीस तारीख को शाम तीन बजे अपने मकान मालिक के यहाँ जा रही थी, तभी पांच छह अज्ञात लोगों के संग खड़े इरफान और सलीम उसे आवाज लगाते हैं, फिर उसके पीछे आ जाते हैं और उससे बाइक स्टार्ट करने को कहते हैं। मना करने पर उनमें से एक ने अमरीन को थप्पड़ जड़ दिया, फिर मारते हुए घसीटते हुए ले जाकर सड़क की दूसरी साइड ले गए। इस दौरान उनके बाकी साथी भी आ गए और गाली गलौज करने लगे। और खैर, इस मामले का वीडियो वायरल होते ही अखिलेश यादव के पास तक पहुंचा, जिस पर सपा मुखिया अखिलेश यादव ने सवाल उठाते हुए कहा कि यूपी में महिलाएं कितनी सुरक्षित हैं, सबूत देख लीजिए। तस्वीर Moradabad की है, जहां सरेआम महिला कांस्टेबल के साथ युवक छेड़छाड़ करता है और विरोध करने पर मारपीट भी। आरोपियों पर सख्त से सख्त कार्यवाही हो। फिलहाल आपको ये खबर कैसी लगी, इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.